हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel में एक नए वीडियो के साथ। आशा है दोस्तों आप सब बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि 15 जुलाई को रेलवे में GDC का वैकेंसी आने वाला है। तो हम इस वीडियो में बात करेंगे दोस्तों कि जो न्यूली ज्वाइन कैंडिडेट हैं, रेलवे ग्रुप डी के हो गए, ठीक है, चाहे और भी डिपार्टमेंट में हो गए, लेवल 2 के, लेवल 3 के, लेवल 4 के, लेवल 5 तक, ठीक है, उनसे हम ये न्यूली जो ज्वाइन है उनके बारे में हम ये थोड़ा बातें करेंगे कि उनको कौन सा बातों का ध्यान रखना है ताकि उनको GDC का फॉर्म अप्लाई करने में किसी भी तरह का कोई परेशानी नहीं हो। नहीं तो दोस्तों आपको क्या है कि बहुत ज़्यादा परेशानी होगा। तो क्योंकि दोस्तों मैं GDC exam दे चुका हूं और GDC exam दे के दोस्तों ग्रुप डी से रेलवे में जूनियर इंजीनियर बन चुका हूं। तो दोस्तों इसीलिए मैं आप लोगों के साथ ये शेयर करना चाहता हूं कि हमारे साथ क्या प्रॉब्लम हुआ था, ठीक है, तो हमने उस प्रॉब्लम को कैसे सोल्व किया था। और लास्ट में ये भी चर्चा करेंगे दोस्तों कि आपके पास कौन कौन सा क्वालिफिकेशन है तो आप RRB जो ये जो JE का वैकेंसी आ रही है GDC के द्वारा उसमें आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। आपको गुड्स गार्ड का, लोको पायलट का तो सबको पता है कि आपके पास अगर ग्रेजुएशन है तो आप गुड्स गार्ड अप्लाई कर सकते हैं, और जिनके पास ITI है, डिप्लोमा भी है, वो लोको पायलट में अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन बहुत लोगों को ये पता नहीं है कि जो GDC की वैकेंसी आती है JE का, उसमें कौन कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं। पूरा इस वीडियो में डिटेल से बातें करेंगे दोस्तों। आपको कौन कौन सी बातों का बिल्कुल ध्यान रखना है, नहीं तो आपके साथ क्या है कि ये अपॉर्चुनिटी जो है वो निकल सकती है, ठीक है। तो आइए दोस्तों देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चैनल पर नए होंगे दोस्तों कृपया करके आप हमारे चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा दोस्तों, क्योंकि आने वाले दिनों में बहुत सारे इंफॉर्मेशन वाली वीडियो आप लोगों के लिए लाने वाला हूं, ठीक है। प्लस में कुछ GDC का मैं क्वेश्चन भी लाऊंगा दोस्तों कि किस प्रकार का आखिर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। और जो देखना चाहते हैं हमारा जो एग्जाम हुआ था, मैं मैकेनिकल इंजीनियरिंग से बिलोंग करता हूं, उसका दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपका उसका वीडियो का आपका जो आंसर की आया था उसका मिल जाएगा, वहां पर आप जाके देख सकते हैं। प्लस में लोग ये अभी नहीं जानते हैं कि GDC क्या होता है, LDC क्या होता है, उसका भी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। प्लस में ये भी मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कि जो लोग मैकेनिकल से हैं वो किस किस डिपार्टमेंट में फॉर्म भर सकते हैं, जो इलेक्ट्रिकल से हैं वो किस किस डिपार्टमेंट में फॉर्म भर सकते हैं, मतलब जो ये सबसे डिप्लोमा या बीटेक किए होंगे, ठीक है, जो सिविल से हैं वो किस डिपार्टमेंट में फॉर्म भर सकते हैं। सारा का वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां आप जाएं और उस वीडियो को भी आप देखें। फिलहाल आइए जानते हैं कि आपको GDC form apply करने के लिए कौन कौन सी बातों को ध्यान में रखना है। तो सबसे पहले क्या है दोस्तों कि बहुत लोगों के साथ ये प्रॉब्लम आ रहा है कि उनका अभी तक जो है PF number नहीं आया है और बिना PF number के आप GDC का जो फॉर्म है उसको आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं, ठीक है। हमारे समय तो HRMS ID नहीं मांगा था, अप्लाई करने के लिए फॉर्म, लेकिन अभी में पता नहीं क्या चेंजेज करता है, वो वैकेंसी आने के बाद ही पता चलेगा। लेकिन मैं अपने समय की बात बता रहा हूँ। उस समय दोस्तों हमारा ज्वाइनिंग हुआ था 12 फरवरी 2021 को और आपका मार्च में वैकेंसी आई थी, ठीक है। तो मार्च में वैकेंसी आई थी दोस्तों, तो हमने जब शुरू में अप्लाई किया तो हमारा नहीं लिया, पीएफ नंबर आ गया था, फिर भी हम अप्लाई किए तो नहीं लिया। बोला कि this PF number, मतलब this PF number not found, मतलब उनके रिकॉर्ड में हमारा पीएफ नंबर नहीं था। तो हमने पता किया तो लोगों ने ये बताया कि जो सर्विस, जब तक आपका जो है सर्विस रिकॉर्ड में नाम नहीं चढ़ता है तब तक आप जीडीसी का फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते हैं। पीएफ नंबर तो आ गया था लेकिन सर्विस रिकॉर्ड में हमारा नाम नहीं चढ़ा था। तो दोस्तों ये सर्विस रिकॉर्ड में नाम चढ़ाता कौन है? ये दोस्तों आप जहाँ ज्वाइनिंग करवाए हैं ना, वही सब ये सब काम करते हैं। आपके हाथ में ये सब कुछ भी नहीं है। वो कितना स्पीड करते हैं, कितना फास्ट करते हैं, ये उनके हाथों में है। यानी कि आपका जो कैरियर है दोस्तों ये जीडीसी वाला उनके हाथ में है। तो भगवान करे कि जल्दी जल्दी सब सारा काम हो जाए आप लोगों का और वैकेंसी भरने का मौका मिल जाए, ठीक है। क्योंकि आने वाला दिनों पता नहीं, फिर तो 4 साल बाद ही समझिए कि जीडीसी का वैकेंसी आएगा। तो इस बार अगर जब बहुत कोई को मौका मिल जाएगा तो दोस्तों उनके लिए जो अभी नए ज्वाइन किए हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा फायदा हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों हमारा क्या हुआ था कि शुरू समय अप्लाई किए तो नहीं लिया, तो दोस्तों क्या कि हम छोड़ दिए कि नहीं हम तो नया ज्वाइन किए हैं, हमारा नहीं होगा, ठीक है। लेकिन दोस्तों लास्ट टाइम था, लास्ट टाइम जैसे कि क्या है आपका कि समाप्त होने वाला था उसका डेट, ठीक है, नोटिफिकेशन का। तो उस समय जब हम डाले दोस्तों तो हमारा ले लिया। तो हमने दोस्तों इसी प्रकार से क्या है कि ट्राई करते रहते थे कि हमारा लेता है कि नहीं लेता है। तो दोस्तों ले लिया था फाइनली और हमारा जो है वैकेंसी भरा गया था जीडीसी का 2021 में ही, ठीक है। इसी प्रकार से दोस्तों 2022 में एग्जाम हुआ, ठीक है। इसके बाद अभी आप हम जो है आपके सामने हैं। तो दोस्तों इसके दौरान क्या था कि हमारे साथ एक प्रॉब्लम ये आया था जो कि अभी बहुत लोगों के साथ आ रहा है, और उस बात का है कि आप लोगों को सभी को ध्यान में रखना है बिल्कुल, ठीक है, ताकि आप लोगों के साथ ना आए, ठीक है। तो क्या है दोस्तों कि आपका जो क्वालिफिकेशन है, जैसे कि मान लीजिए आप डिप्लोमा किए हैं तो आप बिल्कुल जेई बनना चाहेंगे, ठीक है। जो ग्रेजुएशन किए हैं वो बिल्कुल गुड्स गार्ड बनना चाहेंगे। कोई लोग दोनों साथ में कर लिए हैं, डिप्लोमा भी साथ में कर लिए हैं और ग्रेजुएशन भी साथ में कर लिए हैं। तो दोस्तों एक रेगुलर और एक इरेगुलर है आपका, मतलब डिप्लोमा तो रेगुलर ही होता है, ग्रेजुएशन आपका इरेगुलर होगा। तो दोनों को तो साथ में लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है वहां पे, ठीक है। तो आपको क्या करना है कि बहुत जगह क्या हो रहा है कि लोग 10th तक ही क्वालिफिकेशन ऐड कर रहे हैं सर्विस रजिस्टर में, ठीक है, उसके बाद का क्वालिफिकेशन ले ही नहीं रहे हैं, ठीक है। हमारे साथ भी वैसा ही हुआ था, हमने सारा चीज दिया था लेकिन वो निकाल के फेंक दिया गया था, ठीक है, सिर्फ 10th तक ही क्वालिफिकेशन डाला गया था। जिसके चलते क्या है दोस्तों कि हमने तो जीडीसी अप्लाई कर दिया था, यहाँ पर आपको कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। आप GDC apply कर दीजिएगा, फॉर्म अप्लाई कर दीजिएगा, यहाँ पर आपको कोई दिक्कत होने वाला नहीं है कि आपका सर्विस में जो क्वालिफिकेशन ऐड है नहीं है, ठीक है। लेकिन देखिए 15 तारीख को भी ये पता चलेगा कि क्या, बहुत लोग बोल रहे हैं कि HRMS ID से फॉर्म भराएगा, ऐसा करके कुछ लोग बता रहे हैं। तो अब पता नहीं देखिए क्या होता है चेंज, लेकिन हमारा उस समय नहीं हुआ था, साइट से फॉर्म भराया था, ठीक है। RRC का जो साइट होता है उससे फॉर्म भराया था। तो दोस्तों क्या हुआ कि हमारा तो क्वालिफिकेशन ऐड नहीं था, फिर भी फॉर्म डाल दिए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन एक्चुअली में था क्वालिफिकेशन, बस सर्विस रिकॉर्ड में ऐड नहीं था। तो उसके बाद क्या हुआ दोस्तों कि सब चीज़ अच्छा हुआ, एग्जाम भी दे लिए, मेडिकल भी हो गया, ठीक है, मतलब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, मेडिकल सारा चीज़ हो गया। इसके बाद जब क्या हुआ कि हम जब ज्वाइनिंग करने जा रहे हैं, तो ज्वाइनिंग करने जा रहे हैं, वहां पर क्या हो रहा है कि सर्विस रिकॉर्ड मांगा जा रहा है। और सर्विस रिकॉर्ड हम लेके जाएं, सर्विस रिकॉर्ड सबका कहाँ होता है मैं बता दूं कि जो लोग ग्रुप डी में कार्यरत होंगे उनका जहाँ ऑफिस होगा, ठीक है, सीनियर सेक्शन इंजीनियर का, वहीं पे आपका सर्विस रिकॉर्ड रखा रहता है, ठीक है। वहीं से आपको क्या है कि सर्विस रिकॉर्ड मांग के अटेस्टेड करवा के और ले जाना होता है अपने DPO से, सीनियर DPO से, ठीक है। ज्वाइनिंग करने ले जाना होता है, आपका ज्वाइनिंग होता है, आपका जो होता है जोन का हेडक्वार्टर होता है, PCPO personal chief personnel officer, वहां पे ज्वाइनिंग होता है JE का, ये सब का, ठीक है। तो क्या हुआ कि हमारा तो वहां पे, ठीक है, ऐड नहीं था, तो हम लेके गए, बोले तुम्हारा तो क्वालिफिकेशन ही ऐड नहीं है, तुम्हारे पास क्वालिफिकेशन नहीं है तो JE कैसे बनोगे। तो मैंने प्रॉब्लम बताया कि मेरे पास है क्वालिफिकेशन, बस ऐड नहीं है उसमें। तो मैंने उनको बताया कि मेरे पास है क्वालिफिकेशन लेकिन ऐड नहीं है। तो वो बोले कि जाओ पहले क्वालिफिकेशन ऐड करवा के आओ तब तुम्हारा ज्वाइनिंग होगा। अब पड़ गए, फंस गए हम लोग, ठीक है। 2-3 आदमी फंसे थे साथ में, जितना हम लोग ज्वाइनिंग किए थे 3 आदमी थे, तीनों लोग फंस गए, क्योंकि उस समय जितना का भी ज्वाइनिंग हो रहा था 2021 में किसी का क्वालिफिकेशन ऐड नहीं किया गया था, हायर क्वालिफिकेशन। इसके बाद हुआ तीनों को लौटा दिया गया वहां से। इसके बाद हम लोग क्या हुआ कि हम लोग रिलीव होके गए थे, रिलीफ किया जाता है आपको ऑफिशियल तरीका से, तो पेमेंट बनते रहता है, वहाँ पे कोई दिक्कत नहीं होता है। आप अपने मन से जाते हैं तो आपको लीव लेके जाना पड़ेगा, और 15 दिन 20 दिन लीव कौन लेगा। हम लोग दोस्तों रिलीफ होके गए थे, जिसके चलते क्या था कि फिर वहां से रिलीव नहीं किया डिवीजन से, ताकि हम लोग वापस आके ज्वाइन करें पहले वाला जॉब में। तो क्या हुआ, वहीं डिवीजन में रहे, ठीक है। मतलब आपको क्या है कि जोन से हमको डिवीजन में भेजा था, ज्वाइनिंग जोन में होती है JE का, इसके बाद डिवीजन में भेजा, तो डिवीजन में भेजा वहाँ पे, तो वहाँ हमने सारा चीज़ बताया, तो लोग कभी यहाँ दौड़ा रहे हैं तो कभी यहाँ दौड़ा रहे हैं, तो हमने सारा चीज़ डॉक्यूमेंट दे दिया वहाँ पे। मैंने DPO से हम लोग को बार बार जाके मिले, 20 दिन में 20 बार जाके मिले होंगे, तब जाके दोस्तों 21वां दिन हम लोग का ऐड हुआ था सर्विस रिकॉर्ड में ऑफलाइन, ठीक है। एक सर्विस रजिस्टर होता है दोस्तों, उसी में सर्विस रिकॉर्ड में आपका क्वालिफिकेशन चढ़ाया जाता है, उसमें आपका मेडिकल भी मेंशन रहता है सारा चीज़। बहुत लोग मेडिकल के बारे में पूछते हैं कि ग्रुप डी में तो मेडिकल कुछ लिख देता है, आपका ग्रुप डी में A3 है तो जिसका A1 है A2 है उसको भी A3 ही लिख देता है, तो उन लोगों को टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, दोबारा आपका मेडिकल टेस्ट होता है, ठीक है। मेन आपको यहाँ पर आप क्वालिफिकेशन पर ध्यान दीजिए।
तो वहाँ तो क्वालिफिकेशन ऐड हो गया, फिर ऐड हुआ क्वालिफिकेशन, इसके बाद वहाँ से फिर हमको जोन में भेजा गया डिवीजन से, हमारा फिर ज्वाइनिंग हो गया, फिर फाइनल अभी ट्रेनिंग में है, ट्रेनिंग भी 6 महीना का खत्म हो गया, ठीक है। तो इसी प्रकार से दोस्तों आपके साथ भी ये प्रॉब्लम हो सकता है। मैं अभी से ही आपको क्या बता रहा हूँ कि जो लोग भी क्या है ज्वाइन मतलब GDC भरने वाले हैं, ठीक है, नए नए ज्वाइनिंग किए हैं, उन लोगों के पास ये वीडियो को काफ़ी से काफ़ी शेयर कीजिए ताकि सबको पता चल सके कि आखिर आपको जो है वैकेंसी भरने के लिए और आपका जब हो जाता है तो उसमें ज्वाइनिंग करने के लिए आपको उसके पहले से क्या क्या रेडी करना पड़ेगा, ठीक है। तो क्या है दोस्तों, वहाँ पे हमारा ज्वाइनिंग हो गया था। इसके बाद क्या है कि ऑफलाइन तो हमारा सर्विस रिकॉर्ड है वो अपडेट हो गया, ज्वाइनिंग हो गया, लेकिन दोस्तों एक होता है ऑनलाइन अपडेट करना होता है, ठीक है। ऑनलाइन आप बाद में भी कर सकते हैं। तो हमने ऑफलाइन तो अपडेट करवा लिया, लेकिन ऑनलाइन क्या था कि अभी तक भी हमारा सिर्फ 10th ही शो कर रहा था, जो कि HRMS में शो करता है, ठीक है। आपको जब HRMS मिलेगा, HRMS ID, तो उसमें आप लॉगिन कीजिएगा और एजुकेशन क्वालिफिकेशन का सेक्शन में जाइएगा, वहाँ आपको बताएगा कि आपका क्वालिफिकेशन क्या ऐड किया गया है, जो आपको ऐड किया गया होगा वही वहाँ दिखाएगा, ठीक है। तो वहाँ हमारा नहीं दिखा रहा था। तो फिर ऑनलाइन जो होता है दोस्तों, आप अपने से अप्लाई कर सकते हैं। कैसे अप्लाई करेंगे उसके लिए मैं सेपरेट वीडियो बना दूंगा एक। वहां पर क्या है कि आपको क्या है कि आपको अपने सेक्शन में जाना है, ठीक है। अपना जो पर्सनल सेक्शन होता है कि एम्प्लॉय सर्विसेज ऐसा करके होता है कुछ, उसमें जाके क्वालिफिकेशन सेक्शन में जाना है। वहां से जाने के बाद अपना जो है कब पास किए थे, सर्टिफिकेट जो है, ठीक है, कौन सा यूनिवर्सिटी से, कौन सा कॉलेज से, सारा डाल देना है। आपको डॉक्यूमेंट अपलोड कर देना है, वो चला जाता है। स्टेप बाय स्टेप क्या होता है कि क्लर्क के पास जाएगा, फिर APO के पास, DPO, ऐसे करके ऑनलाइन वो आगे PCPO तक जाता है, फिर वहां जाके वेरीफाई होता है और ऑनलाइन भी हो जाता है। तो हमने भी ऑनलाइन ऐसे ही अपडेट किया है, हमारा भी ऑनलाइन अपडेट हो चुका है। दोस्तों आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको ऑफलाइन अपडेट करना है, ठीक है। इसके बाद ऑनलाइन के लिए भी आपको अप्लाई कर देना है, नहीं तो ज्वाइनिंग के समय जो है बहुत बड़ा दिक्कत का सामना आपको करना पड़ सकता है। और बहुत लोगों के साथ ये प्रॉब्लम आ रहा था, बार बार कमेंट कर रहे हैं कि हमारा ज्वाइनिंग किया हुआ 15 दिन हो गया, 20 दिन हो गया, 21 दिन हो गया, 30 दिन हो गया, अभी तक हमारा PF number का पता नहीं चला है। तो दोस्तों आप पता कीजिए, आपका PF number बन चुका होगा, ठीक है। और PF number क्या होता है आपका, आपको सेक्शन में मिल जाए, आपका जो सेक्शन ऑफिस होगा, जो ग्रुप डी में ज्वाइन किए हैं, सीनियर सेक्शन इंजीनियर का ऑफिस होगा, वहां पे आपका PF number पता चलेगा, उनसे आप कॉन्टेक्ट कीजिए, आपको PF number मिल जाएगा, ठीक है। और क्या किया है कि बहुत लोग को ज्वाइनिंग करवाने के बाद डायरेक्ट ट्रेनिंग में भेज दिया है, ठीक है। तो उनको भी पता करना पड़ेगा अपना डिवीजन से, और किन्हीं को ज्वाइनिंग करने के बाद सेक्शन में भेजा है, फिर सेक्शन वाले अपने मन से जब ट्रेनिंग में भेजना होता है तब वो लोग भेजते हैं, ठीक है। तो आप लोग क्या है कि जिनका ज्वाइनिंग किया हुआ बहुत दिन हो गया, वो अपने PF number के बारे में खुद से पता करें कि हमारा PF number आया कि नहीं आया, ठीक है, क्योंकि 15 दिन में आ जाती है, हमारा 15 दिन में आ गया था, ठीक है। लोग हमको मतलब बता दिया गया था कि आपका PF number ये है, आपका एम्प्लॉयमेंट नंबर ये है।
ठीक है। अब प्लस में सैलरी जब आ जाएगा एक बार, तब तो आपको पता ही चल जाएगा कि पीएफ नंबर हमारा क्या है, लेकिन उसके पहले भी आपका बन गया होगा, आप पता कीजिए एक बार, ठीक है। इसके बाद बहुत लोगों का कमेंट ये आ रहा था कि हमारे पास पीसीएम है, क्या हम जीडीसी में अप्लाई कर सकते हैं? तो दोस्तों क्या है, डिप्लोमा इंजीनियरिंग, मैं ये फाइनल बताना चाहूंगा आपको, जेई में वही अप्लाई कर सकते हैं जिसके पास डिप्लोमा इंजीनियरिंग हो। वो भी दोस्तों किनका ज्यादा स्कोप रहता है, सिविल का, मैकेनिकल का, इलेक्ट्रिकल का, इलेक्ट्रॉनिक्स का। इसके अलावा जो भी होता है आपका क्वालिफिकेशन, कंप्यूटर साइंस हो गया और भी बहुत सारा होता है ब्रांच, तो वो लोग का उतना स्कोप नहीं है। मैकेनिकल से जो भी रिलेटेड ब्रांच होगा उसका होगा, इलेक्ट्रिकल से जो भी रिलेटेड ब्रांच होगा वो सबका ज़्यादा स्कोप होता है, बाकी किसी का नहीं। और बहुत लोग मतलब इसके अलावा डिप्लोमा और बीटेक के अलावा कोई दूसरे क्वालिफिकेशन वाले जेई के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं जीडीसी में, क्योंकि बहुत लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमने आईटीआई किया है, क्या कर सकते हैं, तो नहीं कर सकते हैं आप। बहुत लोग पीसीएम बोल रहे हैं, हमने पीसीएम से 12th किया है, क्या कर सकते हैं, तो नहीं, आप भी नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो आप सीधा आप जान लीजिए कि आपको जीडीसी में, जीडीसी से जूनियर इंजीनियर बनने के लिए आपके पास डिप्लोमा या तो बीटेक क्वालिफिकेशन होना चाहिए। कभी कभी लोग कंप्यूटर साइंस वाले क्वेश्चन पूछते रहते हैं कि मैंने कंप्यूटर साइंस से बीटेक किया है, डिप्लोमा किया है, क्या हम अप्लाई कर पाएंगे? तो दोस्तों आप अप्लाई कर सकते हैं बिल्कुल, ठीक है, आप अप्लाई कर सकते हैं। मैंने देखा था एक डिपार्टमेंट सिग्नल एंड टेलीकॉम जो डिपार्टमेंट होता है उसमें कंप्यूटर साइंस वालों को दिया जाता है मौका, ठीक है, तो उसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को काफी इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, वीडियो को शेयर कीजिए दोस्तों, लाइक कीजिए, और भी इसी प्रकार का इन्फॉर्मेटिव वीडियो हम लाते रहेंगे। वीडियो में आप कमेंट करते रहिए, ठीक है। और बहुत लोग क्या करते हैं कि हमारा चैनल पर नंबर पड़ा हुआ है, नंबर निकालते हैं, कॉल लगा देते हैं डायरेक्ट। दोस्तों बहुत कम चांस है कि हम कॉल उठाएंगे, ठीक है। आप क्या कीजिए कि पहले व्हाट्सएप पर मैसेज कीजिए, आप मैसेज के रिप्लाई मैं दूंगा, जो भी क्वेश्चन होता है वहां पर आप पूछिए, क्योंकि एक बार में 20-20 आदमी कॉल करेगा तो उसका जवाब देना मुश्किल है उसका जवाब देना। आप मैसेज कीजिएगा तो मैं बीसों का रिप्लाई दे सकता हूं एक बार में, धीरे एक एक करके, लेकिन एक बार में कॉल से नहीं बात कर सकता हूं सबसे, ठीक है। तो आप मैसेज कीजिए, ठीक है। और भी आपको कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद।